जि मित्रोंनमशकार और अईवधनः आप सभी को एक पर फिर से आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस समय एजूकेशन इमरजेंसी नछफिस कर दी गई है education की emergency वैसे तो पाकिस्तान का परीचए emergency से बार बार होता रहा है अब से लेक़ जब से वो उनका न निर्माड हुआ जब से वो अस्तित्वे में आए basically पाकिस्तान as a nation state जब से वो अस्तित्वे में आए तब से बार बार वो emergency martial law और ये ऐसे लवज ने जो पाकिस्तान के इतिहास में बार बार भर कर आगया आते रहे और इन्ही के नाम पर इन्ही के आराउंड पालिटिक्स होती दी जो नॉर्बर पालिटिक्स भी हुई उसमें हमेशा ये खत्रा मुझूद रहा कि कब इमर्जेंसी लग जाएगी और कब मार्शाललाह लग जाएगा इन्फेक्ट मैं आपको यहां तक बताओं कि जो एक जोक जो चलता है अकसर पाकिस्तान में कि कहीं ट्रेफिक्स जाम हो जाए कहीं ऐसी दिक्कत आजाए जो अनजानी सी हो अनप्रडिक्टिबल हो पहले से तो आप देखिए तो लोग फोन कर र गर्मेंट्स हैं उनका बिड़ा कब गर को जाए कब उठा के बार फेक दिया जाए कोई जानता है नहीं फॉज के आने की प्रड़िटी हर वक्त बनी रहती है तो मगर इन तमाम बातों के विपरीत पहली बार जो एजुकेशन इमर्जेंसी यहां लगाई गई है उसका गर्जेंट लेवल पे तुरंत पाकिसान में गौर किया जाने की ज़रूरत है मैं आपको यह बता दूँ कि अगर आप बजट वाइस देखें हैं जो पैसे दिये जाते हैं डिफरेंट स्टेट्स को और जो चुकिशन जो है वो सब्जेक्ट स्टेट सब्जेक्ट है तो उन इनका जो बजट टोटल बनता है एजुकेशन के नाम पर वो वर वाल पूरी का बजट जो है एजुकेशन के नाम पर तमाम सेट्स को मिलने वाला और जो सेंटर से मिलता है वो डिफेंस बजट से भी जादा बन जाता है in terms of numbers वो अलग बात है कि जो बजट दिया जाता है व कितना कमीशन बाजी हो कौन कोईसे कैसे प्रजेक्रिशन बना रहे हैं और कौन लोग कितना खा रहे हैं यह एक अलग मुद्द है तो बिसकली वो लोगों के जैम में चला जाता है एजुकेशन के नाम पर वहां कुछ होता हुआता नहीं और जो मान लीजिए कि कि कभी किसी वहाँ पर आए मून तोड़ता आ दिये तो यह सब वहाँ चलता रहा है एजुकेशन के नाम पर करप्शन उसी वीच में तो दो दिन पहले यह जो आई खबर एजुकेशन अमर्जेंसी की नमबर एक नमबर दो की साथ ही आज वजीरिस्तान और वजीरिस्तान में लड़कियो इन दोनों मुद्दों पर और फिर इन के साथ साथ जो यह एजुकेशन के साथ में जो स्कूल जनाने वाला मुद्द है एक, दूसरे कि पाकिस्तान आपकेशन जो कश्मीर है वहाँ पर इसमों मजाहरे चलने बड़े जबदस तरीके से, वहाँ मजाहरे क्यों चलने? बिज सुमिर में यह development हो रही है, यहां क्या हो रहा है? आपोर्ट है, तो station है, तो क्या है क्या नहीं, वो सब वहाँ इसलिए बहाँ पर जो law order है उसमें भी जो सरकारी तंत्र है वो कोई बहुत जादा दखलनदाजी नहीं करता है तो वो basically फौज होता है उतरी है और तो और इस समय पर जो पंजाब पुलीस है लहार की जो पुलीस है वो भी समय पंजाब यहां भीजी जा रही है ताकि वो भी देखें वीडियोस देखें जहां पर वो बच्चियां पढ़ी हुई है उनकी आँखों में इस समय क्योंकि वो प्रोट्रक्टेड नहीं थी उनको क्या मालूम होता है कि कुर्टी अगर सरसल जाएंगे नहीं उनको किसी और गनाइस तरीके से उनको लाया गया है ति वो गी साल भर से बात कहा रहा हूं कि जिस हालत में पाकिस्तान है पुलिटिकली एकनॉमिकली सुसाइटल लेवल पे मैं बार-बार कहता रहा हूं एक कीवर्ड इस रात की सुबा नहीं आप देखिएगा यह चीजी जह जा रही है खया आज हमारे प्यारे कमल चीमा जी जो है वो इन दोनों मुद्दों पर बड़े डिस्टरब हुए और उन्होंने बड़ा ही एक खुबसूरत वीडियो बनाया जो मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूं आपको जुरूर देखना चाहिए वो वीडियो क्योंकि यह थौर्ट प्रोवोकिन है मैं आपको बता हूं यहां पर कम सानफॉर्ज और गर्वर्मेंट को बैसिकली दोनों को लेकिन यह याद रखिए कि यह जतना वो कर रहे हैं वो बहुत माइल्ड है क्योंकि जो जमीन पर हो रहा है उससे कई गुना ज़्यादा है यह मैं आपको उता सकता हूं तो खेर हम चलते हैं अपने इस वीडियो के त अंदर अमर्जनसी नाफस करें के एजूकेशन अमर्जनस ओ भी दो दिन हुए हैं कि अमर्जनसी तो नाफस हो गई लेकन तालवान ने दैश्चतगर्द ग्रूपों ने नॉर्थ वजिरस्तान के अंदर लड़कियों की स्कूलों को तबाह करना शुरू कर दिया वहां पे एक प्राइवर्ट स्कूल था नॉर्थ वजिरस्तान एक ये फॉर्मली इस अलाके को फाटा कहा जाता था ठीक है जी फैडरली एड्मिनिस्ट्रेटर्ट ट्रैबल एरिया लेकिन बाद में इनको मर्ज करके खबर भक्तून कहा जो सूब है उसका हिस्सा बना दिया गया ये जनाब स्कूल में लड़कियों की स्कूलों को टार्गेट करना सिरु करती है ये है पाकिस्तान के अंदर रहने वाले दैस्टगर्द ग्रूपों जहादियों का माइंड सेट ये जहादियों को हमने त्यार किया माजी में अब हम उन से लड़ तो रहे हैं लेकर लड़ बड़ा मुशकल रहे हैं अपनी जान भी दे दी माल भी कुर्बान कर दी अपने बचों की तालीम भी कुर्बान कर दी सारा कुछ ही कुर्बान कर दी और ये मुसलसल स्कूलों पर हमले करें आज के नहीं पुरानी बात है ये तो अभी हुआ ये है अभी हकूमत ने अगर आ पता है जो नहीं है जो data ये मेरे पास नहीं इसकी यह तो लादे बात दूसरा आज इसके भी बात करनी है 그 यह अजात किश्मीर की अंदर जो प्रोटेस्त हो रहे हैं कियो हुआ हो कु? उनको प्रोटेस्ट नहीं करने दे रही हैं क्यों सबज़ती है अकूमत के इनके साथ यह आप यह देखिएगा कि जब यह दो करोड साट लाग की बात करते हैं तो दो करोड साट लाग कितने में से हैं? चौविस करोड में से. पाकिस्तान की देटा यह है. यानि कि जो प्राइवेट जो रियालिटी है क्यों सारा कुछ तो गौर्मन की डेटा में अभी नहीं पाता है आप जानते हैं यह पाकिस्तान है मगर जो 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 ओल्री अवेलेबल डेटा है वो दो करोड साट लाग का है. जो रियल पिक्चर है वो चार है पांच है कोई नहीं जानता यानि कि चौबेस पच्चेस करोड में से रफली अगर मान लिया जाए तो जिस्ट राउंड आफ कि अगर चार करोड लोग है तो आप जरह सोची यह सरफ स्कूल जाने वाले बच्चे जो नहीं जा रहे हैं आगे जो पॉपलेशन है उसका कहना ही क्या और बाइदर जो परिभाशा है वो वावी हुई है कि अगर कोई आदमी में नाम पढ़ सकता है लिख सकता है तो वो पढ़ा लिखा है आप जो है वो डंडे के साथ सलूग करेंगे तो यह ठीक रहेंगे एनी हो अब देखें कि ये ये जो क्वेस्चन है कि एक طरफ हकूमत ने ये फैसला किया कि जो बचे स्कूल जाने वाले हैं उनको स्कूल क्यों नहीं बेजा जा रहा है क्यों हम उन बच्चों को स्कूल नहीं बेज पा रहे हैं क्या वज़ा क्या है एक वज़ा तो ये भी है कि बहुत सारे जो militant groups हैं फूर्स करते हैं फैमिलीज को कि अपने बच्चों को स्कूल ना बेहरा वरना थमला और यागा तेने बच्चे मारे जाने एक वज़ा यह है दूसरी वज़ा यह है कि हमने लोगों को ट्रेंज कर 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 जो modern education है उससे बखा दी है हम modern education को lift ही नहीं कराते हैं ठीक है जी और वो जो modern education की access होना और समझना कि जो modern education है that is equivalent to फहाशी that is equivalent of जिसे आप कहलें के जी ये जो है ना ये बिरार रवी की तरफ लेके चली जाए ये बेसिकर जैसे democracy का जो नजाम है उसके बारे में ये कहा गया कि ये जम्हूरियत है कि लोगों को ये खुला नजाम है secularism है इसके अंदर और हमें इसलाम चाहिए जब ये आज से कुछ चालीस पचास साथ साल पहले की बाद जब पाकसान वाना तो ये बहस होनी चाहिए मैं प्रयार हो ग रहूं इसलिए क्योंकि जो secularism की बात की जाती है पाकस्तान में इसका जो तरजमा किया जा रहाUND प क्या आता है वो बड़ा जीव है वहां, you know, religion ही होता है, you know, और हमने, हमारे जुने शास्त्री ने आपको बताया था कि रिलिजिन में और धर्म में फर्क होता है, तो ये धर्म की बाद तो नहीं करने चाहिए उनके थाथ में, मजभब जो इनका है, लादीनियत, इनका जो मजभब है, जो उनका इसलामी करन ज रहेंगे, ये कैसा है, तो ये बिसली ट्रांसलेशन ही गलत है, इनका सेकलरिजम का, बट ये उनको सूट करता है, इसलिए वो इसी ट्रांसलेशन पर चलते हैं, कि सेकलरिजम में लादीनियत, शुरू होगी, अब ये डेलिबरेट एंड इंडिस्क्रिमिनेट अटैक्स हो हैं, स्कूलों, कॉल्जों, ये उनिवस्टिम होते रहें माजी में, ये तो अमेरिकन से लेगे, अफगानिस्तान से, वरना आप प्ड़ा सा दस साल पहले डिसकुशन तो देखें, बहुत बड़ा पैसा हमारे खैबर पक्तून का के अंदर और पाकिसान के अंदर इस चीज किया, तो मलाला ने किया, इस के वाले से, बहुत अब क्वेस्टिन ये है, कि एक तरफ तो हम ये कह रहे हैं, कि हमने इन बचों को लेके जाना, तीक है जी, अब स्कूल लेके जाना, दूसरी तरफ दाशित गर्दों को समझ लागी, अच्छा हकूमत ये काम करेगी, हकूमत अब करेगी, यूनिवर्सल एजुकेशन की बात कर रही है, हर कीमत पे, और ये पैसे कौन लगाएगा, ये पैसे बरतानिया लगाएगा, ये पैसे अमरीका लगाएगा, ये पैसे यूर्पिन यूनियन लगाएगी, ये पैसे यूनाइटिट नेशन लगाएगी, हम अग् बेंग्लादेश में तो नहीं होता इंडिया पर मसल्मान हैं मतलब ये Aンフा सनर अ कुछा नि की इसकया के लोग्थ अब चुरू है कि वेश्टन जाता है वहां पर उलता के आज हं चुरू की बारे बात की तो अफगानिस्तान के अंदर जंग शुरू हो जानी है अब पाकिस्तान ने बात किया तो एक ट्रैबल, अचा यह काम वो पंजाब में तो सकते हैं पंजाब में तो लोग उनको जो है वो एक और चीज है यह सिंध में नहीं करेंगे यह वह बुलोचिस्तान और खैबर पक्तूनखा में करेंगे लेकिन उसकी ज्यादा हमें फिकर इसलिए होती है कि यह जो पैरिफरल एरियाज है उनके बचों को मेंस्ट्रीम करना इ देंगे लिए क्या करें संद्ध में नहीं हो सब्सक्राइए प्रोग्रेसिव गोवर्मनट है किसकी Scr प्रुपर इस्पार्टी प्रुचहें कौन कर रहा है केपी बी तो वही है वही भुलूश स्थार वाले पीपी वाले और वो यहां क्यों नहीं अपने वालसी लगा सकते और जो चीफिन स्रया बनाए गया वो कौन है केपी में वो गुंडापूर गुंडापूर जैसे भी आपको है हमारी सोनम माजूर हो गुंडापूर कहते हैं गुंडापूर इस शकल देखके गुंडा रखता हूँ मगर हाँ उसका नाम गुंडापूर है तो आप जरब सुचिए अली अमिन गंडापूर साहब जो है वो कल उनको किसी ने कहा कि कि किसी पत्रकार ने किसी जिए उन से पूछ लिया कि जनाब चीफिनिस्टर साहब सहक करी है कि यहां पर गवर्नर जाढ़ेंगे आपके में केपी में क्या गवर्नर रून गौणर हाँस पर गपत्व नएघंगे सब जोग देख लेंगे केंदर सरकार को यह आलत हो इस तरह कें गुंडा पर तो वो क्यों नहीं एजुकिशन लाए सकती बलुचस्तान की बात कर रहा है बलुचस्तान में सिंद्ध गवर्मेंट है वही पीपल्स पार्टी की वहां पीटिया की गवर्मेंट है केपी में अग यह हल मचा हुआ है वो जरूर होना चाहिए हर कीमत पर अब इस स्कूल जहां पर हमला हो आप तकरीम पांच सो लड़कियां यहां पड़ती थी और यह गौर्मेंट मिडल स्कूल और यह स्कूल थे इस जाए कि बहुत सार ऐसे स्कूल है तो हमें क्या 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 ऐसा करें कि ह हमारी जो है ना वो इज़त रहे जाए क्योंकि अब देखें आब यह वड़ी डिफर्ट किसम की चांग है ठीक है जी दोजार साथ से तूथाजन से से दैस्ट गर्दों ने स्कूलों में मारना शुरू कर दिया और उनको पता चला क्योंकि यह खवातीन की एड़केशन में बड़ा फोकुस करते हैं लाजा इनको मारो ठीक है जी अब होता क्या है इसका जो बिसीकली जो स्कूलों पे जो हमला होता है इसका एक लॉंग टर्म नेगेटिव इफेक्ट होता है सुसाइटी पे और एकॉनिमी के उपर जब यह बच्चे स्कूल नहीं जा पाएंगे कॉ यह एक ऐसी इस तरह के चीज़ है और पर्टिकली खवातीन की एजूकेशन यह जो मलाला यूसफ जई की माव को बाप बता रहा था वो क्या था वो खवातीन की एजूकेशन को उन्होंने इशू बना लिए ठीक है जी और एक सारा चला अब यह जो चैलेंजिस हमारे खवा में चीज़ें चला सकेंगे जिस बच्ची की तालीम ही नहीं है तो वो एक अच्छे अंदास से कैसे एक फैमिली रेस कर सकेगे अब यूनिसेफ पाकसान में पैसे बेज रहा है कि जी ठीक है बच्चे आउट आफ स्कूल है क्योंकि कुमत ने का है दो क्रोड साट लाग यह मैं आपको अंडरलाइन करा दूँ यह जो गर्स को एजगेशन की बात की कमर शीवाँ सामने यह बात अच्छली बड़ी सही है और मेरा जो एक्स्पीरियनस वहां रहा है मैंने यह देखा कि एक तो लड़कों के मकाबले में जो मुझे यह कहने है कि जिन स्कूलों मैं पढ़ा वो बैसकिलिए एलीट स्कूलों थे जहां में था और मैं आपको तो उन स्कूलों मैंने नोटिस यह किया कि जो जो बच्चे थे उनके मुकाबले में जो लड़किया थी वो कहीं जादा तेर्स थी बहुत जादा शाप थी आपको मैं यह भी जानकारी देदू यहा उनमें 70% सीट जो है जादा थे लड़किया ले आती है बहुत अलग बात है कि आपको उनके मेडिकल फेटरिनेटरी में यह नंबर नजर नहीं आएगा यह रेशो जो लड़कियों का है खवातीन का है यह रेशो नजर नहीं आता है क्योंकि जरनल या तो वो एज़केशन पढ़ाई कर लेती है तो वो बेसिकली उनका परवजी होता है कि फिर शादियां कर दो और फिर वो अपने बच्चे को पढ़ाईगी तो मेडिकल की सीट को बरबाद करते हैं वो इस बात के लिए कि वो लड़की मेडिकल पढ़ जाएगी बाद में घर बैटके बच्चे ब तरफ शोर है हर तरफ शोर है अब यह जमों कुश्मीर का आप देखे हैं ठीके जी गौर्मन ने सुने हैं वहाँ पे दो दिन की चुटी करार दे दी है फ्रेड़ एंट सैचेड़ लाइन और्डर स्टिटुशन करार देखें यह तो फिर अजाद कुश्मीर तो ऐसी लग है उदर भी वह ऐसी करते हैं अब क्योंकि वह वीड क्रैसिस और बिजली के टैरफ्स के वाले से वह कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं पुलीस ने रिसेंट ली आपको याद होगा हमने हामेद बशानी साथ के साथ इसमें बात भी की ती और यह जो एक है बिसिकली एजिके क कि अजाज जमू कश्वेर की जॉइंट अवामी कमेटी है ठीक है जी उन्होंने ये फैसला की है सिक्यूरिटी रीजन्स की वज़ा से अब देखे एक चीज़ है आप अगर लोगों को बात ही नहीं करने देंगे हम जाते हैं इस पर मैं खाली एक पासिंग रेफरेंस देता हूं कि देर जाएगी तो फिर हम भूल जाएंगे ये जो उनने एक लाइन का जुम्ला बोला है कि ऐसा लगता है जैसे ये मकबुजा किस्मीर हो गया यानि हमारा इंडियन अफ़वर्ड किस्मीर जो उसको कह रह हो तब तक बासिंग में आती है कि किसी आलाखे में टारिस्स ऑपरेशन हो रहा है बंद किया गया या लाइन और की सिचुशन खराब है तो इस लिए रोका गया लेकिन अधरवाइस आप ये देखिए कि आज की दिमाने में जो कुछ चल रहा है कश्मीर में इस साल मतलब र बैलेंस करने के रहे वह चीमास आपने गेम खेला है दर रहा लुक अधिट घर से निकल नहीं नहीं देंगे आप लोगों को कुछ प्रोटेस्टी नहीं करने देंगे एंड देन आप जो दूद अन्शेद की नहरें भी आप नहीं भार है आप कुछ ऐसा भी नहीं कर रहे अगर आप स्कूल बंद कर देंगे युनिवस्टी यह बंद कर देंगे कॉलिज बंद कर देंगे एक डामिक इंस्टिशन बंद कर देंगे क्योंकि प्रोटेस्ट अने वाला है तो उनको रोकना ज़रूरी है यह कौन सी लॉचिक है अभी तो हमने पूरा अफता एद की हुआ जाती है भाईर से ते हैं तो हम आर्म तो स्क्यूरिटि इनको प्राफर नहीं दे सकते हैं जब स्क्रिटि नहीं देंगे तो निया आफ्टर वर्ड, क्या हताब है अब फिर बड़ी यदानेंवाली हैं कु मैंने के करीब फिर पूरा फता चुठी बहुती बास और रिस्पॉंसिबल होंगे और लोग उन से पूछेंगे लेकिन इतने ज्यादा प्रियम्टिव में यड़ लेना कि आप अजाद किश्मीर के लोगों को को के पाएं तुसी करूंबार नहीं निकल साकते हैं हमाँ आपको जो है ना जैसे मारे पुझाबी में कहते हैं लम्या पाला ना तो मतलब ये तो फिर कोई बात नहीं ये तो आप ये समझें के ये ये जिसे वो ये ये वड़ी आहम चीज है मैं आपको इसमें एक अगर अगर आपने ये ही करना है लोगों के साथ देन होगा क्या आप कैसे ये कहेंगे के आप वो मैं कहीं देख रहा था कि मीरपूर की अंदर शेलिंग हुई है दध्याल की अंदर शेलिंग हुई है और वो बच्चे हैं शायद उनको कोई आंसों गैस की वज़ासे वो हॉस्पिटल्स में और इस तरह की सिच्वेशन उदर तालिबान ज आप किश्मीर में आप पर टेस्ट करने वाले बच्चों को मारें और जो है वो करें आसों गैस पहलें ठीक है जी तो ये कौन सी अकलमंदी की बात होगी अब जी वो मीरपूर में कोटली में भिंबर में हवेली में यह बहुत सारे नीलम जैलम वैली ये सारे अलाके के अचिर 24 आंप करें लेकिन बिल्कुली लोगों को नंकाने का निकलने ना झेमा लोगों को निकलने देना और कहना में कुछ ही नियुक्त कुछाओ और ये सीदा सीदा अलगा थे ना अभी देख रहा था, कि जो IG साब है, रिजाद कश्मीर के, रोना इन्जाम लगा है जी, इंडियन इंटेलिजिएंस एजेंसी के पेरोल पे हैं जो उदर कश्मीर में भी मगवोजा कश्मीर में पाकसानि इंटैलिजेंस एजंसी के पेरोल पे हैं इधर इन वचारा होगा अब देह रहा हैं यह वो कंपरेजिंग यह है वो बैलेंसिंग एक्ट कि जहां उनका आदमी Indian Intelligence Agency को क्या रहा है, हम यहां अपने Infiltration को खोते रहते हैं, हम तो इसलिए तुबारी इंट्री इंटेलियंस एजिन्सी को क्याते है, क्योंकि हमारे आपके आदमेरे गुरुड़ली पकड़ हैं, ट्रारिस पकड़ा जाते हैं, आप किया से आप क्या पकड़ रहे है तो फिर आपका जो आदमी बोल रहा है वो तो बिना किसी ग्राउंड के बोल रहा है ना हमारे बसक्राइब यह ग्राउंड तो होता है कि महाँ पर टर्रिस्ट पकड़े जा रहा है नजर आ रहा है कि वो किस ग्रूप के टर्रिस्ट हैं क है कि आपको पाकिस्तान में कि यह कुछ किया है कि यह को डोनों तरफ से हुई है हमेशा एक्ट और इन्डीयान इंटलीजेंचित अच्छा मुत मूं उन्लीजीनस ज Dalai ilay Param आप है वो जो चेंज किया है जो आव बीट का जो क्रैसिस उस पर प्रोटेस्ट कर रहा है नहीं तो यह तो कोई सवाल नहों यह तो कोई बाद ना होई कि जी आपके ओपर ठीक है जी अब उनके डिमांड्स बड़ी सीधी हैं डिमांड्स यह हैं कि जिनाव बीट सबसिडी दी जाए जैसे गिलकित के लोगों को दी जाती है यह अजाद किश्मीर के लोग कहते हैं जो अलेक्रिसिटी के टैरिफ जो है ठीक है जी वो उनको डिटर्मन किया जाए उस संदाज से जहां अलेक्रिसिटी परड्यूस होती है ठीक है जी उदर से वो डिटर्मन किया जाए मतलब यह नहीं कि बाद में टैक्स डालके हमें दी जाए तो जो मंगला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है अजाज जमू कु कौन सा टैक्स में बताय रहा था ठीक है जी कि उसको क्या पतर एडवांस टैक्स के क्या टैक्स उसको बोलते हैं आठाट आड़ जार पर एक बिल की अंदर अगर मेरे घर में दो मिटर लगे हुए हैं तो वही पे फिटीन थूजन रूपीस टैक्स जिस टैक्स मतलब 50 डॉ अलरर दुद्दिया में आप टैक्स देते हैं तुद्दिया के और मुलकों में भी रहा हूं कौन ऐसे करता है आप इन लोगों के साथ दैन वो कहते हैं कि जी ये जो अलले तलले यो बांद किया जाए आजाध पिस्मीर के लोग यह कह रहे हैं कि हमारे पैसे के उपर हम यह मारा बैंक बनाए किशमीर का बैंक को आदेड गया पंझाब बैंक को माने यह तो किशमीर का bैंक बनाता यार बैंक किया हो होगा अभो तर्थ पूण difil find day will have an ownership लोगे है अग। मेरे क्वे कि suc Satowal मतालवी है, लेकिन असल चीज क्या है, जो हकोमते पाकस्तान, जो मुझूदा हकोमत का माइंड़ सेट है, पाकस्तान के अंदर, कि लोगों को हिलने नहीं देना, प्रोटेस्ट हो गई नहीं, इसकी लॉजिक शायद जो मुझे नज़र आती है, इसकी लॉजिक शायद मुझे के लोग हैं, वो क्या करें अब? वो अगर पीस्फुल प्रोटेस्ट करते हैं, तो उनको आप डेड़े माते हैं. जो आपको गोलिये मारेंगे, जो आपको बिल्ड़गें उड़ाएंगे, उनको आप कुछ भी नहीं कहा सकते हैं, आप मजबूर हैं, उनके सामने आप सर जु होगा, और कौन करेंगा इसको, और कैसे बनेगा सब, आइविश के चीजें जो हैं, वो बेतर होती, कुछ इस तरह का सिस्टम हो के हमें, पाकिस्तान के अंदर, लोगों को अजादी तो हो प्रोटेस्ट करने की, ये तो कोई बात नहीं, आप किश्मीर के लोगों को आप ज लेकिन एक चीज़ का तो पता चल गया, कि हकोमा जो है, ये नॉट इंटरस्टेट के लोग जो है, वो अपनी मर्जी से प्रोटेस्ट कर सकते हैं, और वो आपको पता है, फिर वो खबर भी नहीं आती, खबर इसलिए नहीं आती, इंडिया की वज़े से, जी वो इंडियन् किश्मीर में इतने फुले लात है, अच्छा किश्मीर में यह वहाँ भी यह हो रहा है, हमारे किश्मीर में त minimize हो रहा, यह खिस जार किसम के मसले हैं, वहाँ सो रहा है, मुदी साहँ लेक्शे निलाट रहे, और बहुत सारी चीज़े है, लेकिन दग वहाँ प्रोटेस्ति करने दें लोगों को प्रोटेस्ट करने से आप जो है वो नहीं हो सकते ठीक है जी शटर डाउन अगर प्रोटेस्ट आप ने उन्होंने किया है ठीक है तो आप करने दो ना यार उनको आपको क्या जाएगा एंड देन आप दूसरी बात यह है कि दो दिन के लिए जुम्मा इसलिए करेंगे कि जब लोगों का कारोबार मतासर होगा तो लोग इनको गालियां देंगे जो प्रोटेस्ट करने वाले हो गाता है या चुप करो सो हम भी कोई ऐसी स्टेट बनना चाहते हैं जिस स्टेट के अंदर अजादी को नहीं होनी चाहिए ठीक है शायद हमारे जो के बच्चों को तालीम तो दे लें ठीक है जी लोगों के बच्चों को तालीम तो दे लें उनको रोजगार तो दे लें उनको ये तो करें कुछ ये तो नहीं है कि जी आप जो मर्जी आपका दिल करता है आप करें जब दिल किया बंद कर दिया जब दिल किया चब दिल किया चड़े मार दी ये तो क्या मतलब ये को जिन्दगी लोगों ये क्या सोशल कॉंट्राक्ट हुआ भई ठीक है हम अपने बच्चों को स्कूल में डाल सकते हम लोग प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हैं अगर हम ये सारा कुछ अपने फंडमेंटर राइट सी भी नहीं कर सकते हैं त कि ये इतने लॉँड़ानेसेसरी अगरंग्स करता कि बागी बीमताशार होटे जैसे इमरान कान थी वो इतने प्रोटेस्ट करते हैं कि सिन्दगी बड़ीमताशर होती थी ह्कूम्त सारे ताई में इंगेज रहती दो दूसरा है कि उनके तक स्वर्ण प्रॉटेस्ट के वाजुत उनको डंडे मिलते हैं, कोई उनसे बात करने नहीं आता, कोई इनको प्रॉटेस्ट समझने के लिए नहीं आता, कोई leaders से नहीं आता, कोई उनसे negotiate नहीं करता, कुछ करता ही नहीं, तो फिर वो जाएं कौन सी तरह से, कोई fashion करने लिए तो आता नहीं है, वहाँ पर जिब protest करने आ रहा है, वो कोई fashion करने आ रहा है क्या, जिवस आया जिंडा दिखाया तो वापस से लागया, ऐसा तो नहीं है न, वो उनकी एक genuine demand ह है, अगर आप genuine demand को सुनने के लिए, government की तरफ से कोई आ नहीं रहा, कोई action नहीं दिया जा रहा, कोई negotiation नहीं हो रहा है, तो बात कैसे बने, वो क्या खाने के लिए वापस से ले जा है, वापस आके भी क्या तीर मार लेंगे, लोगी प्रॉब्म तो वहीं होएं खड़ी है, हकूमत के भी बड़े इसमें हैं, एक होता है कि आप जाएं designated जगों पर प्रॉटेस्ट करें and then you disperse, एक होता है कि आप main highways को चोक कर दें और आप हर बंदे को नुकसान पुचाएं, ये जो प्रॉटेस्स का तरीका that is also not fair, so भले कहीं भी प्रॉटेस्ट हो लहोर में कराची आप इसलामबाद में हमने प्रॉटेस्ट लेका है, मैं जब जाता था इदर हमारे इसलामबाद के अंदर एक लाका ब्लू एरिया, वहाँ पर जाना तो लोग, कारोबारी लोग डरते थे, कि ये वो आ रहे हैं, इहतिजास करने वाले आ रहे हैं, तो यहाँ पर कोई एजोगेशन हैमरजंसी नाफस की, दैस्ट गर्दों ने मारना शुरू कर दिया, कश्मीर में उन्होंने आपने हाक मांगने शुरू कर दिये, उदर हमने चुटियां अलान कर दी, कि जी आप चुटियां करें, और बाकियों को डेंडें मारके, पकड़के, सैट कर देंगे ये है जी मजूदा पाकिसान की सूरते हाल. क्यों? क्योंकि कोई बात नहीं कर रहा है, कोई निदान नहीं कर रहा है, कोई निदान नहीं कर रहा है, उनकी बात का, कोई निदान नहीं कर रहा है, तो ये देखना होगा, कि ये तमाम चीजें किस तरफ को जाएंगी, याद रहे, हम में से बहुत सारी लोग, अक्सर हमार पर यह सवाल आता रहता है कि P.O.K. में क्या हो रहा है या P.O.K. में क्या होगा या P.O.K. में आने वाले सालों में क्या हो सकता है आप जानते हैं फुल जड़िया चलनी शुरू हो गई है न कुछ है मेरे पैसे कहा था न कुछ है शुरू हो रही है and wait for your time wait for your time just see what is happening अभी ये लेतना ही हम बात करेंगे अगले विलोग में और आगे बाइब आफ़ानों टेक्योर अपसर गुणाएट